दोस्तों गर आप भी यशरस्वी जैसवाल को खतरनाग बल्लेबास मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर गीजेगा दोस्तों ICC ने यशरस्वी जैसवाल को बनाये प्लेयर आफ दा मन्त तो क्या बोले पाकिस्तान की तमाम दिगज जियां दोस्तों इस महीने के लिए ICC ने जैसवाल को प्लेयर आफ दा मन्त का एवार्ट दे कर सम्मानित किया है जिसके बाद पाकिस्तान के दिगजों का बयान सामने आया है इस बीच वसी मकरम रमीज रजा से लेकर श्रेबक्तर शहिद अफरीदी ने एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपके भी होश ओड़ जाएंगे तो आखिरकार यशसवी जैसवाल के प्लेयर आफ दा मन्त बनने पर पाकिस्तान के दिगजों ने क्या कहा ये तो आपको बताएंगे ही लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोही चर्म और यशसवी जैसवाल में से कौने महान सलामी बल्लेबाज अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दे दोस्तों जैसा कि आपको बता है भारतिय टीम ने इंग्लैंड के किलाफ टेस्ट सीरीज को अपने नाम किया है और इसके तुरन बाद भारती टीम IPL की तैयारी में लग चुकी है लेकिन इस बीच प्लेयर आफ दा मंथ के नॉमिनेशन का एलान ICC ने पहले ही कर दिया था लेकिन अब उसके विजेता का नम घोशित कर दिया है इस दोरान ICC ने प्लेयर आफ दा मंथ फरवरी के लिए यशसवी जैसवाल को विजेता घोशित किया है क्योंकि यशसवी जैसवाल ने बहतरीन प्रदर्शन करते हुए फरवरी में इंग्लैंड की टीम के खिलाफ दो टेस्ट में लगातार दो दोरे शतक लगाए है और सभी को प्रभावित किया है ऐसे मैं यशसवी जैसवाल ने के किन विलियमसन और प्रतुम निशंका को पीछे चोड़ देने के साथ प्लेयर आफ दा मंथ का खिताब उन्होंने जीता है जिसके बाद पाकिस्तान के तमाम बनने वाला इसके लावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि यशसवी जैसवाल ने टेस्ट मैच के अंदर काफी ज्यादा बहतरीन प्रदर्शन किया और पूरी दुनिया को बात कर शेताब नी दिये कि इस खिलाडी से बचकर रहने की आवश्रक्ता आपको बनने वाली है क्योंकि इस खिलाडी ने अपने प्रदर्शन के जरिये पूरी दुनिया को दिवाना बना लिया और इसी वजह से आज इसको प्लेयर आफ दमन्त का भी अवार्ड मिला है तो वहीं रमीज रजा ने बयान देते हुए कहा है कि भारती टीम के महान खिलाडी य इस खिलाडी के बिना भारती टीम टेस्ट सीरीज को नहीं जीत पाती इसके लावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारती टीम के लिए ये शस्वी जैसवाल अगर बहतरीन बल्लेबाजी नहीं करते तो शायद भारती टीम को इंग लैंड के खिलाव सीरीज के इसके लावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि ये शस्वी जैसवाल जिसको देखकर हर कोई है और मुझे लगता है कि इस तरीके से बहतर प्रदर्शन करने वाले खिलाडी की आवश्यक्ता पाकिस्तान की टीम को भी है तो वहीं शाहिद अफरीदी ने बयान दे खिलाडी ने बहतर प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित किया है और टेस्ट मैच में दो धोरे शतक लगाए हैं ऐसे में अब इस खिलाडी के बिना किसी और खिलाडी को कैसे आप प्लेयर ऑफ दा मंत का अवाड दे सकते हैं हालाकि इस खिलाडी से बहतरीन इस महीन या शस्वी जैसवाल को प्लेयर ऑफ दा मंत चुनकर सही किया या गलत अपनी राय नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दे और ऐसी शांदार खबरों के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद